मुझे साल पहले इचिंग की प्रॉब्लम शुरू हुई थी सुराइसेस की बीमारी में मुझे इतनी ज़्यादा खारिश होती थी कि दिल करता था चमड़ी ही उतार के फेक दो प्रॉब्लम होती थी सुर पहनने में कि कपड़ा मेरे स्किन के साथ ही चिपक जाता था धूप में नहीं जा पाती थी बारिश में कहीं नहीं जा पाती थी सोने में बहुत दिक्कत होती थी बहुत ज़्यादा रात में इचिंग होनी शुरू हो जाती थी फीजीकी लिए तो ये बीमारी ने मुझे प्रॉब्लम किया ही किया था और मेंटली भी मुझे इस बीमारी ने बहुत ही डिस्टरॉब कर दिया था मेरा नाम कोमल है मैं खाउस वाइफ हूँ मुझे साल पहले इचिंग की प्रॉब्लम शुरू हुई थी तो मैंने डॉक्टर को दिखाया डॉक्टर से मैंने मैडिसन वगरा ली तो उन्होंने मुझे क्रीम लगाने के लिए उससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा उससे और ज किया उनसे मैंने दवाई लेनी शुरू की उनसे भी नहीं फर्क पड़ा मुझे मुझे सोने में मुझे धूप में निकलने में बहुत प्रॉब्लम होने लगी मैं धूप में निकलती तो मेरी स्कीन ऐसे जलन करती थी कि जैसे लगता था मेरी चमड़ी बिल्कुल जल रही ह तो मैंने एक दिन ऐसी बैठ के गूगल पे सर्च किया कि बेस्ट डॉक्टर कौन है इस चीज के मामले में तो मुझे पता लगा डॉक्टर शादा जी के बारे में तो मैंने उनको कॉल किया उन्होंने अपना अड्रेस बताया तो मैं वहाँ पर गई मैंने देखा हॉस्पि मैंने फिर उनके पास गई फिर उन्होंने मुझे दो महीने की दवाई दी दो महीने की दवाई खाने से बिल्कुल मेरी प्रॉब्लम दूर हो गई मेरी एक साल की प्रॉब्लम उन्होंने दो महीने में ठीक कर दी वह भी जड़ से ठीक कर दी मैंने ये भी बताया कि इसी प् फॉल फूरूट खाई जूस पीए उससे भी बहुत फर्क पड़ता है आज मैं देख लीजी आपके सामने फुल सूट पैन के बैठी हूं फुल कपड़े की बाजु है ठीक है वह मेरे को बिल्कुल भी इचिंग और कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है मेरी बिल्कुल बाजु रहते हैं तो मैं आपको यह बताना चाहती हूं कि आप फ्लीज पोई भी आपको प्रॉब्लम आपके जोडों में दर्द हो रहा है आपको गठी है कि प्रॉब्लम है या कुछ भी प्रॉबलम है तो आप एक बड़ दॉक्टर शार्दा जी से जरूर कंसल्ट कीजिए मैं ब